Hi friends, Umadee online art classes में आपका स्वागत है। Radha Krishna 3D painting की ये सेकंड वीडियो मैं अपलोड कर रही हूँ। यहाँ पे मैं लिए थोड़ा थ्री डी लुक देने के लिए मैं क्ले का यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी एयर ड्राई क्ले लग सकते हो। नॉर्मल इसे मैंने बेल लिया है और इसमें पेन से मैंने पहले लीफ की डिज़ाइन दी और मैं मैं मेरे पास कोई टूल्स अभी है मेरे पास, बट मैं जो मैं नॉर्मल स्टूडेंट है उनके लिए मैंने विदाउट टूल्स का जो घर में चीज़ें हैं उनसे मैंने ट्राई किया। तो पूरा बड़ा बड़ा बना लिया, उसमें ढेर सारे लीफ की डिज़ाइन दे दी और मेरे चाकू में ना थोड़ा कट का अलग अलग डिज़ाइन था तो उसके अकॉर्डिंग मैंने बनाया तो लीफ प्रॉपर बनी। तो इस तरीके से आपको लीफ ढेर सारी बना के रख लेनी है। जितनी भी हमारी पेंटिंग में हमें लीफ लेनी है। अब फेविकोल लेना है। अगर आप फैब्रिक ग्लू लेते हो तो बेस्ट रहता है। अब जहाँ जहाँ मैंने लीफ की डिज़ाइन दी है वहाँ वहाँ पे मैं लीफ को अटैच कर दूँगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा भी लीफ लगा सकते हो, आप कहीं कहीं भी लगा सकते हो, आप अपने अकॉर्डिंग इसे प्रॉपर बना सकते हो। ये ज़रूरी नहीं है कि मैंने अगर लीफ लगाया है तो आप भी ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं। और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एक बटन ही हम लोगों को बहुत ज़्यादा उत्साहित प्रोत्साहित करता है कि हम आगे भी चल के बहुत अच्छा कर सकें। तो इस तरीके से मैंने ये ऐड कर लिया। यहाँ पे मैंने एक लंबा लिया है ताकि वो जो मैं ब्रांचेस है अलग अलग ब्रांचेस ट्री के मैं बना सकूँ। और इसमें हल्का सा जो हमारे ट्री पे निशान होते हैं, मार्क होते हैं, वो भी मैं इसमें ऐड करती जाऊँगी। तो इस तरीके से ये पूरा थ्री प्रोसेस होगा। ये क्ले आर्ट का है और जो मैंने फ्लावर की डिज़ाइन बनाए थे उसे भी मैं एज अ सर्कल लेके, नॉर्मल सर्कल लिया है मैंने, आ, गोल बना लिया है और उसी को आ, थोड़ा सा दबाते हुए, पुश करते हुए मैंने फ्लावर का शेप दे दिया है। तो आप देख रहे हो सबको मैं प्रॉपर अच्छे से अटैच कर दी रही हूँ। प्लीज़ प्लीज़ फिर से मैं कहूँगी, रिक्वेस्ट करूँगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कुछ भी हो, अगर आपको जैसा भी वीडियो लग रहा हो प्लीज़ कमेंट कीजिए और बताइए, और कोई सजेशन हो तो ज़रूर दीजिए। तो इस तरीके से मैंने पूरा प्रॉपर अटैच कर लिया है। यहाँ पे देखिए मैंने ज्वेलरी, जो कृष्ण जी की जो ज्वेलरी पार्ट था उसको भी मैंने लिया। आप चाहो तो जो मैंने ड्रॉप ड्रॉप बनाया है उसको आप पेन से भी बना सकते हो। यहाँ पे मैं अब आप मेरे एक स्टूडेंट ने पूछा कि मैम आपके पास ये ब्राउन कैसे आ गया, तो वो एयर जो क्ले था वो मेरा ख़त्म हो गया था, तो यहाँ पे मैंने दूसरे उसका एयर एयर ड्राई क्ले लिया है, वो हल्का ब्राउनिश कलर का होता है। तो इसका एक इफ़ेक्ट होता है कि आ, ये मुझे अच्छा लगा, एक तो ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, ठीक है। फेविकोल वाला जो सिल्क कलर है वो थोड़ा मुझे कॉस्टली लगता है। अगर आप कोई बड़ा आर्ट बना रहे हो तो आप इसे यूज़ कर सकते हो, इसलिए मैंने इस वाले को भी दिखाया। वही काम करता है उसी, हाँ उसमें दो दो रहता है, पर इसमें दो नहीं रहता, इसमें एक ही रहता है, बस नॉर्मल लेना है और आपको टेलकम पाउडर लेना है, गूँथ के यूज़ करना है। तो इस तरीके से मैं अपनी पेंटिंग को थ्री डी लुक देने की कोशिश कर रही हूँ। तो स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस चल रहा है, आप देख रहे हो कि ये ज़्यादा ही थोड़ा सा स्लो है, क्योंकि मैं वो कैसे लगाया, कैसे बनाया, बहुत कमेंट्स थे मेरे स्टूडेंट्स के, तो मैं बहुत इसको मैंने फास्ट नहीं किया, इसको थोड़ा सा मैंने नॉर्मल वीडियो बनाया ताकि आपको समझ में आए कि मैं प्रॉपर कैसे अटैच कर रही हूँ। तो आप ये देख सकते हो कि इस तरीके से मैंने डिज़ाइन देना शुरू किया है। तो ये प्रोसेस होने के बाद मैं जितनी है मेरे पास वो सब मैं अटैच करती जाऊंगी, जहाँ जहाँ मुझे लग रहा है कि मुझे यहाँ लगाना चाहिए। आप चाहो तो आइज़ का जो बीच पोर्शन है आप वहाँ लगा सकते हो, ज्वेलरी का पार्ट, मोर पंख में भी आप क्ले लगा सकते हो ताकि वो एक थ्री डी अलग ही इफेक्ट दिखे। या तो आप पीकॉक के फेस और जो उसका चोच है उसमें भी आप क्ले यूज़ कर सकते हो, अपना एक अलग इफेक्ट दे सकते हो। आप चाहो तो जो पगड़ी है उसमें भी क्ले यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से कैसा लगेगा वीडियो।